नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study with Aim में। तो देखिए, आज आप सभी के लिए मैं लेकर आया हूँ उत्तराखंड से संबंधित नए क्वेश्चनों की सीरीज। तो देखिए, इससे पहले भी मैंने काफ़ी सीरीज अपलोड करी हुई है अपने यूट्यूब चैनल पे, तो जिन्होंने नहीं देखी है वो हमारे यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी आप सभी लोगों को uttarakhand new questions करके। तो आप लोग उस प्लेलिस्ट पे जाके वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। बाकी वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों को इन्फॉर्मेशन बताना चाहता हूं कि हमारे यूट्यूब चैनल के द्वारा Facebook page और टेलीग्राम चैनल ओपन किया हुआ है, जिसमें आपको फ्री मटेरियल मिल जाता है स्टडी से संबंधित, और उसमें उत्तराखंड से संबंधित क्वेश्चंस भी मिल जाते हैं, और जो भी न्यूज़ होती है जॉब्स से रिलेटेड या कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है उसमें वो सारी पब्लिश हो जाती हैं। तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल और Facebook page को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए आपको हमारे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहाँ पे लिंक प्रोवाइड हो जाएगा, तो आप लोग सीधे उस लिंक से क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हैं टेलीग्राम चैनल पे। लेकिन Facebook page को ज्वाइन करने के लिए आप अपने फेसबुक के सर्चिंग बार पे Study with Aim page करके आप डालेंगे तो जैसा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल का आइकन देख रहे हैं उसी तरीके का आइकन बना हुआ है उस Facebook page पे, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट है आप सभी लोगों के लिए। और जैसे कि आप मैंने कि आप सभी लोगों को बताया था कि पार्ट 18 जिस इससे पहले वाली वीडियोस अपलोड हुई थी उसमें मैंने बोला था आप सभी लोगों को कि आप अपना जो कमेंट है वो इसमें कमेंट करिएगा, अपना जो स्कोर है उसमें कमेंट ज़रूर करिएगा। तो बहुत सारे लोगों ने उसमें कमेंट किया और जिन लोगों ने उसमें स्कोर कमेंट किया हुआ है तो उनका स्कोर मैं आप सभी के सामने स्क्रीन पर फ्लैश आउट कर रहा हूँ। तो इन सभी लोगों को मैं Study with Aim की ओर से बहुत बहुत बधाइयाँ देना चाहता हूँ और इन सभी लोगों से और आप सभी लोगों से एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ कि आप अपनी इस पढ़ाई को ऐसे कंटिन्यू रखिए, एक ना एक दिन जो जैसे आप सफलता चाहते हैं, जिस तरीके की सफलता आप चाहते हैं वो सफलता आपको जरूर मिलकर रहेगी। ठीक है, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। और आज भी यही कहना चाहूँगा कि आज भी आप जो इसका जो ये सीरीज है उसमें जितने क्वेश्चंस हैं उसको भी आप कमेंट करिएगा कि आपका स्कोर कितना रहा। आने वाली वीडियो पे जो मैं क्वेश्चंस लेके आऊँगा वो उतने ही तरीके से मॉडिफाई करके लेके आऊँगा, तो अपना कमेंट जरूर करिएगा। तो बढ़ते हैं आज की वीडियोस की ओर। उसका पहला क्वेश्चन है आपका, देखिए उत्तराखंड का वेद वेदव्यास किसे कहा जाता है। ठीक है, तो सबसे पहला ऑप्शन है आपका देखिए यशोधर मठ मठपाल, दूसरा आपका राजेंद्र बलौदी, तीसरा आपका गुमानी पंत, चौथा आपका हर्षदेव औली। ठीक है, तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो रहेगा आपका यशोधर मठपाल। तो देखिए यशोधर मठपाल जी के बारे में जान लेते हैं कुछ चीज़ें। देखिए यशोधर जो मठपाल जी हैं उनका जन्म आपका हुआ था 6 जून उन्नीस सौ उनचालीस को हुआ था। ठीक है ना, तो इनके जो डेट है उनको याद रखिएगा, 6 जून उन्नीस सौ उनचालीस को इनका जन्म हुआ था। अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में इनका जन्म जन्म हुआ था, यहाँ अल्मोड़ा जिले से संबंधित हैं यशोधर मठपाल जी। ठीक है, उसके बाद आप सभी लोगों ने एक जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा जाता है यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा कि लोक संस्कृति संग्रहालय की स्थापना कब और कहाँ करी गई। तो देखिए इन, इन्होंने यानी कि यशोधर मठपाल जी के द्वारा ही लोक संस्कृति संग्रहालय जो कि भीमताल में स्थित है, यानी जनपद नैनीताल है वहाँ का, भीमताल में स्थित है, उसकी स्थापना करी थी। कब करी थी इसको भी देख लीजिए, उन्नीस सौ तिरासी में उसकी स्थापना करी गई थी। और उसके बाद इनको देखिए उन्नीस सौ उनसठ में ललित कला स्वर्ण पदक जो है इनको वो भी दिया गया है। और इनके एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि आप सभी लोगों को पता ही होगा, जिन लोगों ने बंदी रक्षक का पेपर दिया था 2016 में जो कंडक्ट कराया गया था यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा, तो उसमें एक सवाल ये भी आया था कि यशोधर मठपाल का नाम किस विधा के लिए जाना जाता है। ठीक है, इसको आप नोट भी कर सकते हैं, पेपर और पेन आप अपने साथ रखिए, जो जो भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगता है उसे नोट डाउन जरूर करिए। यशोधर मठपाल का जो यशोधर मठपाल जी का जो नाम है वो किस विधा के साथ जुड़ा हुआ है, तो ये आया था उस टाइम पे बंदी रक्षक में, तो उसका जो सही आंसर था वो था आपका चित्रकला। ठीक है ना, जो भी इसमें पॉइंट बनते जा रहे हैं या जो भी इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से, वो सारे पॉइंट मैं आपको क्लियर करते चलूंगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे, कुमाऊं के किस राजा को अनपढ़ राजा कहा जाता है। तो देखिए इस टाइप के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा। और ये जो हमारे चंद राजवंश है, पंवार राजवंश रहा है हमारे राज्य में, तो उनके बारे में सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जाता है। और ऐसे सवाल पूछे जाते हैं कि जिसकी जो नॉलेज है वो बिल्कुल डेप्थ नॉलेज होनी चाहिए, ये नहीं कि नॉर्मली उठा उठा के दे दिए जाए, ऐसे नहीं है, लेकिन बहुत अंदर तक घुस के ये सवालों को देता है यूके ट्रिपल एस सी। तो इसी बेस पे बनाया हुआ है कि कुमाऊं के किस राजा को अनपढ़ राजा कहा जाता है। सबसे पहला ऑप्शन आपका देखिए इंद्रचंद, दूसरा आपका जगतचंद, तीसरा आपका लक्ष्मीचंद और चौथा आपका कल्याण चंद। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो है आपका कल्याण चंद्र है। कल्याण चंद्र को ये चंद्र चंद्र राजवंश के शासक थे ये, तो इनको ही अनपढ़ राजा कहा जाता था कुमाऊं का। लेकिन देखिए कल्याण चंद्र के बारे में बताना चाहता हूँ कि कल्याण चंद्र के जो थे वो भीष्म चंद्र के उत्तराधिकारी थे। ठीक है, यानी कि सबसे पहले जब भीष्म चंद्र आए, भीष्म चंद्र के बाद ये आपके कल्याण चंद्र बने। अब आपके माइंड पे एक सवाल उठेगा कि भीष्म चंद्र जो थे वो तो निसंतान थे, उनकी तो कोई संतान नहीं थी, तो ये कैसे बने? देखो देखिए भीष्मचंद जरूर निसंतान थे, लेकिन ये जो कल्याण चंद हैं ये उनके गोद लिए हुए पुत्र थे। तो उसके बाद भीष्मचंद के बाद गद्दी पे बैठे थे आपके कल्याण चंद। ठीक है, तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन आपका देखिए, दुधौली का युद्ध किसके मध्य हुआ था, आपको बताना है, इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। सबसे पहला ऑप्शन आपका देखिए ज्ञानचंद्र और फतेहशाह, दूसरा आपका महीन चंद्र और फतेहशाह, तीसरा आपका सोमचंद्र और फतेहशाह, चौथा आपका इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो है आपका ज्ञानचंद्र और फतेहशाह। देखिए ज्ञानचंद्र और फतेहशाह के मध्य हुआ था आपका दुधौली का युद्ध। कब हुआ था? ये हुआ था आपका 1703 में हुआ था। ये भी इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों को। और जान लेते हैं कुछ फतेह शाह के बारे में। देखिए जो फतेह शाह है इनके बारे में कुछ की पॉइंट जान लेते हैं। सबसे पहले देखिए इनका पहला पॉइंट है कि इनको गढ़वाल का शिवाजी कहा जाता है। पूछा जा सकता है कि गढ़वाल का शिवाजी किसे कहा जाता है, तो ये हो जाएगा आपका फतेह पति शाह, फतेह शाह सॉरी। दूसरा आपका देखिए इनको अकबर, गढ़वाल का अकबर भी कहा जाता है। अब ये मैं बता देता हूँ कि गढ़वाल का अकबर क्यों कहा जाता है। देखिए जैसे कि आपने देखा ही होगा या फिर कहीं पे पढ़ा होगा, जो अकबर था, अकबर के दरबार में नौ रत्न थे, ठीक है। उसी प्रकार आपका जो गढ़वाल के जो फतेह शाह थे उनके दरबार में भी नौ रत्न थे, इसलिए उनको गढ़वाल का अकबर भी कहा जाता है। तो इन जो की पॉइंट है इनको भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपका, भूमि की सर्वप्रथम माप किस शासक ने करवाई थी? तो शासक का नाम बताना है। सबसे पहले महेंद्र चंद, दूसरा आपका कल्याण चंद, तीसरा आपका रजत रज रतन चंद, तीस और चौथा आपका लक्ष्मी चंद। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो है आपका रतन चंद। रतन चंद के ही द्वारा भूमि की सर्वप्रथम माप कराई गई थी और ये चंद वंश के शासक थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं यहाँ पे। अगला क्वेश्चन आपका देखिए, हिमालयी बोल, बोलियों के विशेषज्ञ के तौर पे किसे जाना जाता है? तो सबसे पहला ऑप्शन है आपका शशिधर शर्मा, दूसरा आपका डीडी शर्मा, तीसरा आपका यशवंत सिंह कटोच, चौथा आपका किशोरी लाल। तो देखिए इसका जो सही आंसर है डीडी शर्मा। डीडी शर्मा को देखिए हिमालयी बोलियों के विशेषज्ञ के तौर पर जाना जाता है और इनके द्वारा काफ़ी पुस्तकें भी लिखी गई हैं और उत्तराखंड से संबंधित बहुत सारी पुस्तकें डीडी शर्मा के द्वारा लिखी हुई हैं। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, रुद्रचंद को मुगल दरबार में बुलाने वाला शासक कौन था? तो सबसे पहला ऑप्शन आपका जहांगीर, दूसरा आपका शाहजहां, तीसरा आपका औरंगजेब और चौथा आपका अकबर। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो है आपका अकबर है, यानी कि जो रुद्रचंद है वो मुगल दरबार में बुलाने वाला शासक जो था वो अकबर था। अकबर के समकालीन कहा जाता है आपका रुद्रचंद को, ठीक है ना। तो इस चीज़ को भी याद रख सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं अभी इससे पहले थोड़ी देर पहले मैंने एक पॉइंट आपके सामने रखा था कि भीष्मचंद के बारे में। देखिए सबसे पहले बता देता हूँ इसमें भीष्मचंद, भीष्मचंद के बाद आपके आए कल्याणचंद, ठीक है। दो जो भीष्मचंद थे चंद शासक के, उस उन्होंने गोद लिया पुत्र था आपका कल्याणचंद, ठीक है। कल्याण चंद के बाद जो गद्दी पे बैठे वो बैठे आपका रुद्रचंद। तो, तो इस चीज़ को अभी याद रखिएगा। रुद्रचंद के बारे में दो तीन चीज़ें और बता देता हूँ आप सभी लोगों को। देखिए जो रुद्रचंद है उन्होंने रुद्रपुर जो आपका उधम सिंह नगर में पड़ता है, तो इनकी रुद्रपुर नगर की स्थापना करी थी रुद्रचंद के द्वारा। मल्ला महल बनाया था इन्होंने अल्मोड़ा में, जहाँ पे वर्तमान में तहसील है अभी वर्तमान में, तो इन्होंने मल्ला महल का निर्माण कराया हुआ था। उसके बाद देखिए इनमें एक और फैक्ट मिलता है, जैसे कि आप सभी लोगों को पता होगा कि रुद्रचंद ने देखिए रुद्रचंद जो है गढ़वाल में क्या होता है, सरोला सरोला ब्राह्मण, देखिए सरोला ब्राह्मण की वहाँ पे होते थे गढ़वाल में, तो उसी टाइप से इन्होंने रुद्रचंद ने गढ़वाल के सरोला ब्राह्मण की भांति कुमाऊं में चौथानी ब्राह्मणों की जो व्यवस्था करी थी, ठीक है ना। तो चौथानी ब्राह्मण की व्यवस्था पूछा जा सकता है कि आने वाले टाइम पे कि कुमाऊं के किस चंद शासक के द्वारा कुमाऊं में चौथानी ब्राह्मणों की जो मंडली है उसका निर्माण किया गया या वो मंडली किसके द्वारा बनाई गई चौथानी ब्राह्मणों की, तो ये इसका जो सही आंसर रहेगा वो होगा आपका रुद्रचंद। रुद्रचंद के द्वारा ही जो गढ़वाल में सरोला ब्राह्मण थे उन्हीं की भांति कुमाऊं में भी चौथानी ब्राह्मणों की मंडली बनाई गई थी रुद्रचंद के द्वारा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है परीक्षा के दृष्टि से। अगला क्वेश्चन आपका देखिए यहाँ पे, ज्ञानचंद का राज चिन्ह क्या था? ठीक है, तो आपको बताना है कि जो ज्ञानचंद थे उनका राज चिन्ह क्या था। सबसे पहला ऑप्शन आपका गाय, दूसरा आपका सिक्के, तीसरा आपका झंडा और चौथा आपका गरुड़। ठीक है, तो देखिए इसका जो सही आंसर रहेगा वो होगा गरुड़। देखिए गरुड़ की उपाधि भी मिली थी इनको, गरुड़ ज्ञान चंद्र भी कहा जाता था इनको। ठीक है, तो इनका राज चिन्ह गरुड़ हो चुका था। वैसे चंद राजवंश की अगर पूछा जाए तो उनका जो चिन्ह था वो था आपका गाय था। तो इस चीज़ को भी आप याद रखिएगा, कंफ्यूजन नहीं होना है। देखना है कि क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, आंसर क्या देना है, ठीक है ना। कंफ्यूजन होने के लिए, कंफ्यूजन करने के लिए यूके ट्रिपल ट्रिपल एस सी बहुत सारे सवाल देता है, तो उसको आपको अच्छे से सॉल्व करना है। अगला क्वेश्चन आपका देखिए यहाँ पे, रामगंगा बांध का दूसरा नाम क्या है? ठीक है, सबसे पहला ऑप्शन आपका टिहरी बांध, दूसरा आपका कालागढ़ बांध, चौथा है आपका लखवाड़ा बांध और चौथा आपका कोठार बांध। ठीक है, तो देखिए जो रामगंगा बांध का जो दूसरा नाम है वो है आपका कालागढ़ बांध। ठीक है, कालागढ़ बांध जो है वो रामगंगा नदी पे है, इसीलिए उसको रामगंगा बांध भी कहा जाता है। ठीक है ना, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। अब इसके बारे में कुछ की पॉइंट आपको बता दें। देखिए जो आपका कालागढ़ बांध है, अगर उसकी लेंथ और और हाइट की बात करें, देखिए जो लंबाई है उसकी वो है आपको वो है आपके पाँच मीटर है उसकी लंबाई, और उसकी जो हाइट रखी गई है वो है आपकी 125 मीटर। ठीक है ना, 125 मीटर आपकी ये कालागढ़ बांध की ऊंचाई है और लंबाई 560 मीटर है। चतुर्थ पंचवर्षीय योजना के तहत इस जो बांध है इसका निर्माण किया गया था। वर्तमान में अगर इसकी बात करूं कि इसकी जो कुल विद्युत क्षमता कितनी है उत्पादन करने की, तो वो है आपकी एक सौ अट्ठानबे मेगावाट। ठीक है, एक सौ अट्ठानबे मेगावाट की ये परियोजना है। ठीक है ना, अगला जो क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे। प्रसिद्ध त्रिजुगी नारायण का मंदिर किस जनपद में स्थित है? ठीक है, तो जनपद का नाम बताना है आपको। सबसे पहला ऑप्शन आपका रुद्रप्रयाग, दूसरा आपका अल्मोड़ा, तीसरा आपका पौड़ी और चौथा आपका हरिद्वार। तो देखिए इसका सही आंसर जो होगा वो हैगा होगा रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग में ही स्थित आपका त्रिजुगी नारायण का मंदिर। यहाँ पे मेन जो पूजा करी जाती है वो विष्णु भगवान की करी जाती है। ठीक है, तो देखिए इसके जो है त्रिजुगी त्रिजुगी नारायण मंदिर है, इसके लिए ये जो मंदिर है ये काफ़ी मान्यताओं से भरा मंदिर है और इसके लिए बहुत से कथाएं भी जुड़ी हुई हैं। और आने वाले टाइम पे यूके ट्रिपल एस सी पूछा जा सकता है कि त्रिजुगी मंदिर के बारे में अभी तक पूछा नहीं गया है, लेकिन आने वाले टाइम पे इसकी जो संभावना है वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये बहुत फेमस मंदिर है। तो आप आप लोगों को बताना चाहूँगा ये जो त्रिजुगी मंदिर है इसके पीछे एक पौराणिक कथा जुड़ी हुई है। जैसे कि आप सभी को पता है कि जो ये त्रिजुगी मंदिर है ये अभी मैंने आपको बताया कि रुद्रप्रयाग में स्थित है। यहाँ पे जो मंदिर है उसके आंगन में या उस वहाँ वहाँ पे एक ज्योत जलती है, मतलब एक अग्नि जलती है। कहा जाता है कि ये पौराणिक टाइम से जलती हुई आ रही है। ये जो मंदिर है इसका संबंध शिव और पार्वती के विवाह से संबंधित माना जाता है। कहा जाता है कि जो वहाँ पर अग्नि जलती है उसी के अग्नि के फेरे लिए, उसी अग्नि को साक्षी मान के शिव और पार्वती जी ने यहाँ पे विवाह किया था। और यहाँ पे तीन कुंड भी स्थित है। इन कुंडों के पीछे भी कहानी जुड़ी हुई है। कहा जाता है कि जब शिव और पार्वती जी का विवाह हो रहा था उसके बाद यहाँ पे जो भगवान या जो देवता आए थे उन्होंने स्नान किया था, तब जाके तीन कुंड बने हुए हैं। एक कुंड, एक कुंड का नाम है रुद्र कुंड, दूसरा है विष्णु कुंड और तीसरा आपका ब्रह्मा कुंड, ठीक है। ये तीन कुंड बने हुए हैं यहाँ पे। तो और अभी भी वर्तमान में भी यहाँ पे जो त्रिजुगी नारायण मंदिर है यहाँ पे विवाह होते हैं। और कहा जाता है कि एक जो अभी वर्तमान में एक सीरियल भी चल रहा था सीआईडी का, सीआईडी की एक अभिनेत्री थी, उन, उनका विवाह भी यहीं पे हुआ है, तो इंपॉर्टेंट हो सकता है। और ये त्रिजुगी जो नारायण मंदिर है वहाँ पे जहाँ पे शादियाँ होती हैं, वर्तमान में विवाह कार्यक्रम संपन्न करा, कराए जाते हैं, उस जगह को आपका यहाँ पे ब्रह्मशिला कहा जाता है। तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं इसमें। देखिए जो आपका अगला क्वेश्चन है वो है आपका गढ़वाल दर्शन के पुस्तक के लेखक का नाम बताना आपको। सबसे पहला आपका यशवंत सिंह कटोच, दूसरा आपका सिरदान पर, तीसरा आपका शिवानंद नौटियाल और चौथा आपका बद्रीदत्त पांडे। तो देखिए आपका जो गढ़वाल दर्शन के पुस्तक का पुस्तक के जो लेखक हैं वो है आपका शिवान शिवानंद नौटियाल, ठीक है ना। इन्हीं के द्वारा आपका गढ़वाल दर्शन के पुस्तक के लिखा गया था, ठीक है। गढ़वाल पुस्तक इन्हीं के द्वारा लिखी गई थी। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपका एक हज़ार गायों को दान देने वाले शासक का नाम बताना आपने। सबसे पहला आपका जगतचंद, दूसरा आपका सोमचंद, तीसरा आपका कल्याणचंद, चौथा आपका भीष्मचंद, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका जगतचंद। जगतचंद ने ही चंद वंश के ऐसे शासक थे जिन्होंने एक हज़ार गायों को दान दिया था, ठीक है। अब इनके पीछे भी बहुत बड़ी कहानी है, इसको भी आप जान लेते हैं। तो देखिए जो जगतचंद है, जगतचंद को ना ये कुमाऊं में इनके काल को जगतचंद का जो काल माना जाता है, इस काल को कुमाऊं का स्वर्ण काल माना जाता है, ठीक है। तो काफ़ी फेमस थे ये चंद वंश के राजा, ठीक है। इन्होंने देखिए जुआरियों पे कर भी लगाया था, जैसे कि आपको पता ही कर व्यवस्था जो चंद शासक में रही है वो काफ़ी रही है और कर लगाए जाते, विभिन्न कर लगाए जाते थे। तो इन्होंने जो जगतचंद है इनके द्वारा ये जो जुआरियों पर कर लगाने की प्रथा प्रारंभ हुई इन्हीं के द्वारा प्रारंभ करी गई थी। और एक चंद राजवंश के ऐसे शासक थे जिनकी जो मृत्यु हुई थी वो चेचक के कारण हुई थी, ठीक है। तो जैसे कि आप सभी को पता ही है आजकल वर्तमान में हमारे जो देश में है कोविड नाइन्टीन यानी कि जो कोरोना वायरस की हमारी महामारी चल रही है हमारे देश में, तो उसी तरीके से देखिए यहाँ पे चेचक की जो बीमारी थी, चे, पहले चेचक भी इसी महामारी का रूप था, तो चेचक के कारण ही इसकी जो जगतचंद थी, जगतचंद थे उनकी मृत्यु हुई थी। तो इंपॉर्टेंट है, जैसे कोविड नाइन्टीन चल रहा है इसकी दृष्टि को देखते हुए आने वाले टाइम पे पूछा जा सकता है कि किस चंद राजवंश राजा की जो मृत्यु है वो चेचक के कारण हुई थी, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपका देखिए यहाँ पे, नंदा राजजात का जिक्र किस पुस्तक में किया गया है? सबसे पहला आपका हर्षचरिता, दूसरा आपका कादम्बरी, तीसरा आपका अकबरनामा, चौथा आपका जहांगीरनामा। तो देखिए इसका जो सही ना आंसर है वो है आपका <clears throat> हर्षचरित, ठीक है।
हर्षचरित में ही आपकी नंदा राजजात जो यात्रा है उसका जिक्र मिलता है। देखिए जो ये यात्रा करी गई थी सबसे पहली बार 1905 में करी गई थी, तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा 1905 में आपकी ये जो यात्रा है सबसे पहले 1905 में करी गई थी। अब यात्रा जो स्टार्ट होती है वो कहाँ से होती है ये चीज़ के बारे में जान लेते हैं। देखिए चम, जो चमोली है आपका डिस्ट्रिक्ट, चमोली डिस्ट्रिक्ट के कासवा गांव पे नोटिक जगह है, वहाँ से स्टार्ट होती है नंदा राजजात यात्रा, वहाँ से लेके होमकुंड तक पहुँचती है, ठीक है। होमकुंड बोल रहा हूँ, हेमकुंड नहीं। देखिए हेमकुंड और होमकुंड में दोनों में बहुत अंतर है। हेमकुंड जो है वो है आपका सिक्कों का पवित्र तीर्थ स्थल है, और होमकुंड है वहाँ पे नंदा राजजात यात्रा का अंतिम पड़ाव है, ठीक है ना। तो बहुत से लोग कंफ्यूजन हो जाते हैं, तो इस चीज़ को आप कंफ्यूजन नहीं होना है। तो देखिए बात कर लेते हैं जो आपकी जो नंदा राजजात यात्रा है उसकी जो टोटल लंबाई है, उसकी जो टोटल लंबाई है वो है आपका 280 किलोमीटर। काफ़ी लंबी जो राजजात यात्रा है ये 12 वर्ष में एक बार होती है और इसमें लगभग 19 से 20 दिन लग जाता है यात्रा करने में। तो इस चीज़ को भी याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, मेमोयर ऑफ देहरादून पुस्तक के लेखक कौन है, इसको आपको बताना है। सबसे पहला ऑप्शन आपका एटकिंसन, दूसरा आपका <clears throat> एस सी वॉल्टन, तीसरा आपका सी विलियम्स, चौथा आपका रस्किन बॉन्ड। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो आपका सी विलियम्स है। सी विलियम्स के द्वारा ही मेमोयर्स ऑफ देहरादून पुस्तक की रचना करी गई थी। अगला क्वेश्चन आपका देखिए, मिट्टी का महादेव किस चंद शासक को कहा जाता है? सबसे पहला ऑप्शन आपका इंद्रचंद, दूसरा आपका मोहनचंद, तीसरा आपका शिवचंद्र, चौथा आपका दीपचंद्र। तो इसका जो सही आंसर है वो होगा शिवचंद। शिवचंद को ही महादेव, मिट्टी का महादेव कहा जाता था शिवचंद्र। जैसे कि आपको पता है कि नाम से ही पता चला है शिवचंद्र, तो इनको ही मिट्टी का महादेव कहा जाता था, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका देखिए, झगुली <clears throat> झगुली क्या है आपको बताना है। सबसे पहला ऑप्शन आपका बच्चों का खिलौना, दूसरा आपका बच्चों का वस्त्र, तीसरा आपका बच्चों का जेवर, चौथा आपका पकवान। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो होगा आपका बच्चों का वस्त्र। झगुली जो होता है बच्चों बच्चों का वस्त्र होता है, बच्चों के जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनके वस्त्रों को झगुली कहा जाता है। अभी एक धागुला कहा जाता है। धागुला जो होता है वो बच्चों के बच्चों का जो आभूषण होता है, जो आपका नामकरण संस्कार होता है या उसमें धागुला दिया जाता है, तो उस ये जो आभूषण बना होता है ये चांदी का बना होता है नॉर्मली, तो इसको धागुला कहा जाता है। तो इस चीज़ को भी याद रखें, धागुला अलग चीज़ है, झगुली अलग चीज़ है। झगुली जो होता है वो बच्चे के वस्त्रों का वस्त्रों को कहा जाता है, जो छोटे बच्चे होते हैं उनके वस्त्रों को झगुली कहा जाता है, ठीक है। तो ये उम्मीद करता हूँ कि ये जो आपका इनके बीच का डिफरेंस है ये आपको क्लियर हुआ होगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे, कुमाऊं की पटालों की नगरी किसको कहा जाता है? पठालो, पटालों की नगरी किसे कहा जाता है? सबसे पहला ऑप्शन है आपका चंपावत, दूसरा आपका बागेश्वर, तीसरा आपका अल्मोड़ा, चौथा आपका उधम सिंह नगर। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो रहेगा आपका अल्मोड़ा। अल्मोड़ा को ही कहा जाता है कुमाऊं में पटालों की नगरी कहा जाता है, ठीक है। तो जैसे कि आप सभी को पता है, पटाल आप सभी लोगों ने देखे होंगे, आप सभी लोग उत्तराखंड से संबंधित हैं, उत्तराखंड में ही रहते हैं, तो आप लोग पटालों से भली भांति जानकार होंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो देखिए जो पटाल होते हैं इसको पटालों की नगरी कहा जाता है। अल्मोड़ा का बाल मिठाई का घर भी कहा जाता है अल्मोड़ा को। अल्मोड़ा के बारे में जान लेते हैं कुछ चीज़ें।
तो देखिए अल्मोड़ा जो डिस्ट्रिक्ट है ना आपका, जो अल्मोड़ा नगर है वो कोसी और सुयाल नदी के मध्य, यहाँ दो नदियाँ बहती हैं, कोसी भी नदी भी है यहाँ पे और सुयाल नदी भी है यहाँ पे, ठीक है। बात करते हैं भीष्मचंद की, फिर से भीष्मचंद आ गया। देखिए भीष्मचंद ने जो है सबसे पहले जो चंद राजवंश थे उनकी जो राजधानी थी वो चंपावत थी, उन्होंने चंपावत से स्थानांतरित करके अल्मोड़ा लाई थी। किसने, कौन लाया था? भीष्मचंद लाए थे। तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा। अब बात करें थे नगर पालिका, क्योंकि बहुत जगह देखा गया है कि जो यूके ट्रिपल एस है या तो नगर पालिका पूछता है, नगर निगम पूछता है कब बना क्या हुआ, तो इन चीज़ों को इसीलिए मैं नगर पालिका या नगर निगम जहाँ पे बना होता है वो उसका गठन जरूर रखता हूँ अपने यूट्यूब पर। तो देखिए सबसे ये जो आपका अल्मोड़ा है उसमें जो नगर पालिका का गठन हुआ अठारह सौ चौंसठ में हुआ, ठीक है। मेन यहाँ पे रोडवेज स्टेशन है अल्मोड़ा पे आपका, अल्मोड़ा के रोडवेज स्टेशन के पास ही आपका यहाँ पे नगर पालिका का ऑफिस है। अठारह सौ चौंसठ में इसकी, इसका गठन किया गया था। आप बात कर लेते हैं अल्मोड़ा में तालों के बारे में। देखिए अल्मोड़ा में तड़ाग ताल है, बहुत आ, पूछा जाता है यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा। तड़ाग ताल है, यहाँ पे इस ताल की खूबी ये है कि इसमें पांच सुरंगें निकाली गई हैं, ठीक है ना। डोल आश्रम जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण, काफ़ी चर्चा में रहा है आज इस, इस बार और 2019 में। तो देखिए डोल आश्रम जो है उसकी जो स्थापना करी थी वो करी थी आपकी योगी कल्याण दास जी के द्वारा। कब करी थी? 1990, ठीक है। 1990 पूछा नहीं गया, आने वाले टाइम पे पूछा जा सकता है कि डोल आश्रम की स्थापना किसके द्वारा करी गई थी, तो इसको याद रखिएगा आप, योगी कल्याण दास, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए दो अकादमियां हैं। सबसे पहले आपका उदय शंकर नृत्य अकादमी है जिसकी स्थापना आपकी 2003 में करी गई थी। उसके बाद नाटक व संगीत अकादमी है जिसकी स्थापना आपकी 2002 में करी गई थी, ठीक है। आप सभी को पता ही होगा और जिनको नहीं पता है उनको मैं बता देता हूँ। देखिए हमारे राज्य में दो आकाशवाणी केंद्र हैं। सबसे पहला एक अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में ही है, दूसरा है आपका पौड़ी डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो इस चीज़ को भी याद रखिएगा, एक तो आपका अल्मोड़ा में हो गया और एक आपका पौड़ी में हो गया। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। देखिए मिश्रित वन खेती मॉडल से संबंधित व्यक्ति हैं, आपको बताना है। सबसे पहला ऑप्शन आपका जगत सिंह जंगली, दूसरा आपका कल्याण सिंह, तीसरा आपका सुंदरलाल भोंगड़ा, चौथा आपका इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा जगत सिंह जंगली। इन्हीं के द्वारा मिश्रित वन जो खेती का मॉडल है इन्हीं के द्वारा दिया गया था, तो इस चीज़ को भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, इस वीडियो को आपका लास्ट क्वेश्चन आया है, उत्तराखंड के किस जिले में कैंची धाम मंदिर स्थित है? तो सबसे पहला अल्मोड़ा, दूसरा आपका नैनीताल, तीसरा आपका उधम सिंह नगर, चौथा आपका चंपावत। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो नैनीताल है। नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में ही आपका कैंची धाम मंदिर स्थित है। बहुत सारे लोग अल्मोड़ा कर देते हैं, सोचते हैं कि ये अल्मोड़ा हाईवे पे स्थित है तो शायद हो सकता है कि हल्द्वानी हाईवे पे स्थित है, तो अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट में होगा, लेकिन अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट पे नहीं है ये। जो कैंची धाम मंदिर है आपका वो नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में है। जैसा कि आपको बताना चाहता हूँ मैं, नैनीताल जो डिस्ट्रिक्ट है उसकी जो सीमा है वो आपकी क्वारब ये जगह पड़ती है अल्मोड़ा में, वहाँ तक की सीमा लगी हुई है आपकी नैनीताल डिस्ट्रिक्ट की। तो ये उसी के अंदर आ जाता है, नैनीताल डिस्ट्रिक्ट के अंदर आ जाता है आपका कैंची धाम। आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे मुख्य तौर पे जो कैंची धाम को जाना जाता है वो बाबा नीम करौली के बाबा नीम करौली हैं, उन्हीं के नाम पे जो आपका कैंची धाम है उनको जाना जाता है। लेकिन आपको बताना चाहता हूँ कि उन्नीस सौ बासठ में जब ना बाबा नीम करौली आए थे यहाँ पे, उन्होंने फिर यहाँ पे 15 जून उन्नीस ठीक है, उन्नीस ठीक है, उन्नीस सौ बासठ में आए और उन्नीस में 15 जून उन्नीस में इन्होंने हनुमान जी की जो मूर्ति है वहाँ पे स्थापित करी थी। तभी से एक प्रसिद्ध मेला चला आ रहा है जो कि वहाँ पे प्रतिवर्ष 15 जून को लगता है, जहाँ से देश विदेश के लोग काफ़ी लाखों की संख्या में वहाँ पे आते हैं, प्रसाद ग्रहण करते हैं। पंद्रह जून को भव्य मेला लगता है आपका कैंची धाम मंदिर पे। तो आपसे पूछा जा सकता है कि जो कैंची धाम मंदिर का मेला है उसकी शुरुआत कब से हुई, तो इसको भी आप याद रख सकते हैं पंद्रह जून उन्नीस सौ चौंसठ, पंद्रह जून उन्नीस सौ चौंसठ से वहाँ पे मेले की शुरुआत हुई और वहाँ पे बहुत भयंकर और बहुत भव्य आपका मेला का आयोजन होता है, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, यह तो थी मेरी 18 क्वेश्चनों की 18 क्वेश्चन का सीरीज़ थी। इसमें मैं 18 क्वेश्चन लेकर आया था आप सभी लोगों के लिए। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों के जो भी डाउट्स हैं और जो भी नए क्वेश्चन हैं, लिंक कैसे करते हैं और जो भी नए क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा, और आपके जितने भी डाउट्स हैं वो आपके क्लियर होंगे। अगर आपका कोई भी डाउट्स क्लियर नहीं हुआ तो आप मुझे कमेंट में कमेंट कर सकते हैं। अपना स्कोर जरूर टाइप करिएगा मेरे को कमेंट बॉक्स में, ताकि अगली जो नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँ तो उसको उसी तरीके से मॉडिफाई करके लेके आऊँ। आने वाली वीडियो में आपकी डिस्ट्रिक्ट पे डिस्ट्रिक्ट पे भी बन रही है वीडियोस, तो तीन चार दिन बाद डिस्ट्रिक्ट पे भी वीडियोस आनी स्टार्ट हो जाएंगी। तो आप लोग मेरी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो को वीडियो अगर पसंद आए तो उसको लाइक कमेंट शेयर जरूर करिएगा अपने फ्रेंड्स लोगों के साथ। पढ़ाई करिएगा, लॉकडाउन चल रहा है, जरूर चल रहा है देश में, घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, लेकिन पढ़ाई पे कोई भी लॉकडाउन नहीं है, पढ़ाई जरूर करते रहिए। तो उम्मीद करता हूँ सभी लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी और आगामी आपके जितने भी पेपर्स होने वाले हैं या होंगे आगामी पेपर, उन सभी के लिए wish you all the best study with aim की ओर से। धन्यवाद।